Welcome to Mastermind Of GK. Friends, आप लोग का स्वागत है Mastermind Of GK में। अभी हम लोग रेलवे में जो प्रीवियस ईयर्स में जो प्रश्न पूछा गया है उसका सीरीज देख रहे हैं। फ्रेंड्स, आपका history से संबंधित 200 प्रश्नों का सीरीज अपलोड कर दिया है, पार्ट वन पार्ट टू कर करके। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे भारतीय अर्थव्यवस्था से जो रेलवे में पूछा गया प्रश्न है उसका रिवीजन देख करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज हम भारतीय राज्य व्यवस्था से 50 महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, आज का पहला सवाल है कि वर्ष 2018 के अनुसार उद्धव ठाकरे भारत में किस हिंदू राष्ट्रवादी पार्टी के पदाधिकारी अध्यक्ष हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका शिवसेना का। ठीक है, चलिए सवाल नंबर दो को देखें कि पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2018 के अनुसार भारत का सबसे अच्छा शासित राज्य कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए केरल हो जाएगा। ठीक है, सवाल नंबर तीन देखें फ्रेंड्स, सवाल नंबर तीन आपका है कि भारतीय संविधान के अनुसार इस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति आपात स्थिति घोषित कर सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार भारत के जो राष्ट्रपति हैं आपात स्थिति की घोषणा कर सकते हैं। देखिए 2016 में सब प्रश्न पूछा गया था फ्रेंड्स। चलिए सवाल नंबर चार को देखें कि डॉक्टर जाकिर हुसैन थे, तो ये भारत के तीसरे राष्ट्रपति थे फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर पाँच को देखें। सवाल नंबर पाँच है आपका कि उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में संविधान के पहले संशोधन में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई थी? तो उन्नीस सौ इक्यावन सॉरी उन्नीस सौ इक्यावन में जो संविधान के पहला संशोधन हुआ था फ्रेंड्स, उसमें आपका नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। सवाल नंबर पाँच का जो right answer option number B हो जाएगा। सवाल नंबर छः को देखें। सवाल नंबर छः कि उच्चतम न्यायालय में नियुक्त नियुक्ति के लिए एक भारतीय नागरिक का उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में कम से कम कितने साल का काम करना जरूरी है? ठीक है फ्रेंड्स, उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट के बारे में कहा जा रहा है फ्रेंड्स कि उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट में नियुक्ति के लिए एक भारतीय नागरिक का उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में कम से कम कितने साल काम करना जरूरी है, यानी कितने साल वो उच्च न्यायालय में काम करेंगे कि उनका एक्सपीरियंस रहेगा तो उनको उच्चतम न्यायालय में नियुक्ति की जा सकती है। तो सवाल नंबर छः का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पाँच साल कम से कम एक्सपीरियंस होना चाहिए उनको फ्रेंड्स। सवाल नंबर सात को देखें कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को विद्यमान राज्यों की सीमाएं बदल कर नए राज्य के निर्माण का अधिकार देता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स, एक बार फिर से सुने कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को विद्यमान राज्यों की सीमाएं बदल कर नए राज्य के निर्माण का अधिकार देता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तीन, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स।
अनुच्छेद तीन के तहत। सवाल नंबर आठ को देखें कि भारतीय संविधान के अनुसार कंप्ट्रालर, ठीक है, कंप्ट्रालर एंड ऑडिटर जनरल, महालेखाकार, ठीक है, भारतीय संविधान के अनुसार महालेखाकार की कार्य अवधि कितनी होती है? तो महालेखाकार का कार्य अवधि कितनी होती है? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा छः वर्ष होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी। सवाल नंबर नौ को देखें, 2015 में देखिए ग्रुप डी में पूछा हुआ प्रश्न है, धर्मनिरपेक्षता से क्या मतलब है? तो धर्मनिरपेक्षता से क्या मतलब है, इसका जो सवाल नंबर नौ है इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी। देखिए क्या है धर्मनिरपेक्षता से मतलब किसी भी धर्म का प्रचार करने, अभ्यास करने और अपनाने की स्वतंत्रता है। धर्मनिरपेक्षता का मतलब ये हुआ फ्रेंड्स किसी भी धर्म का प्रचार करने, अभ्यास करने और अपनाने की स्वतंत्रता। सवाल नंबर दस को देखें कि भारतीय संविधान द्वारा नागरिकों को नहीं दी गई एक स्वतंत्रता है, कौन सी स्वतंत्रता है जो भारत को नहीं दी गई है? सवाल नंबर दस का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कि शस्त्रों के साथ, ठीक है, शस्त्रों के साथ शांतिपूर्वक सम्मेलन का अधिकार नहीं दी गई है शस्त्र के साथ, ठीक है। सवाल नंबर ग्यारह को देखें, सवाल नंबर ग्यारह देखिए 2014 में रेलवे में पूछा हुआ प्रश्न है फ्रेंड्स कि राज्य विधान मंडल में ऊपरी सदन को क्या कहते हैं? तो राज्य विधान मंडल के दो सदन होते हैं, विधानसभा और विधान परिषद। तो ऊंची यानी उच्च सदन को विधान परिषद कहते हैं और निम्न सदन को क्या कहते हैं फ्रेंड्स? विधानसभा कहते हैं। तो सवाल नंबर ग्यारह का right answer option number C हो जाएगा। सवाल नंबर बारह को देखें, हाँ फ्रेंड्स तो सवाल नंबर बारह को देखें। सवाल नंबर बारह, दो राज्यों के बीच का विवाद सुलझाने का अधिकार किसे है? जब दो राज्यों के बीच विवाद हो जाता है फ्रेंड्स तो कौन सुलझा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सुप्रीम कोर्ट यानी उच्चतम न्यायालय, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। सवाल नंबर तेरह को देखें कि केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन इनके द्वारा किया जाता है। जो केंद्र शासित प्रदेश है उनका प्रशासन किसके द्वारा किया जाता है? तो सवाल नंबर तेरह का हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त उपराज्यपाल के द्वारा किया जाता है। चलिए सवाल नंबर चौदह को देखें। सवाल नंबर चौदह आपका है फ्रेंड्स कि भारत के राष्ट्रपति के अतिरिक्त निम्न में से किसके पास क्षमा करने की शक्ति होती है? तो किसके पास होती है? तो देखिए भारत के राष्ट्रपति के अतिरिक्त निम्न में से किसके पास क्षमा करने की शक्ति होती है? तो राज्यों के राज राज्यपाल के पास होती है, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर है। सवाल नंबर पंद्रह को देखें, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम से ठीक पहले भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के पहले जब वो राष्ट्रपति नहीं बने थे तो उनके पहले राष्ट्रपति कौन थे? गेस करें, राइट आंसर क्या होगा? तो आपका के आर नारायण थे फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर है। के आर नारायण के बाद ही आपका doctor A P J Abdul Kalam Bharat के राष्ट्रपति बने थे। Option number B right answer है। सवाल नंबर सोलह को देखें फ्रेंड्स, सोलह, हमारे संविधान में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के सिद्धांत को किससे लिया गया है? तो कहाँ के संविधान से लिया गया है स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व? सवाल नंबर सोलह, सवाल नंबर जो सोलह है फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, फ्रांस के संविधान से लिया गया है। चलिए सवाल नंबर सत्रह को देखें। सवाल नंबर सत्रह है फ्रेंड्स कि हमारे संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? तो प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित अनुच्छेद उन्नीस है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर अठारह को देखें, तेलंगाना बनने के बाद भारत में राज्यों और संघ क्षेत्रों की संख्या है। तो देखिए पुराना क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उसके अनुसार आपको राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा फ्रेंड्स, उनतीस राज्य और और सात संघ संघ क्षेत्र हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो सवाल नंबर उन्नीस को देखें। सवाल नंबर उन्नीस है कि राज्य सरकार में मंत्री परिषद का प्रधान कौन होता है? तो राज्य सरकार में मंत्री परिषद का प्रधान कौन होता है? आपका मुख्यमंत्री होता है। Option number B right answer हो जाएगा। सवाल नंबर बीस को देखें। सवाल नंबर बीस है, राष्ट्रपति को पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? राष्ट्रपति को शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका भारत के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा। Option number B right answer है। सवाल नंबर इक्कीस को देखें। सवाल नंबर इक्कीस है कि भारत के मुख्य न्यायाधीश को पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? भारत के मुख्य न्यायाधीश को पूछा जा रहा है फ्रेंड्स। इक्कीस का राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति द्वारा। Option number A right answer है। चलिए सवाल नंबर बाईस को देखते हैं। सवाल नंबर बाईस आपका है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से किसका अपना संविधान है? ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स किसका संविधान अपना है, तो आपका right answer Jammu and Kashmir का हो जाएगा फ्रेंड्स। जम्मू एंड कश्मीर जब वहाँ धारा 370 था, था फ्रेंड्स तो उसका अपना संविधान था, लेकिन क्या है अब तो धारा 370 खत्म हो गया फ्रेंड्स, तो चूँकि ये पुराना क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसके अनुसार से फ्रेंड्स आपका option number A right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए सवाल नंबर तेईस को देखते हैं। सवाल नंबर तेईस देखें कि संसदीय और विधानसभा चुनाव के लिए भारत में मतदान की न्यूनतम आयु कितनी है? तो मत डालने के लिए फ्रेंड्स न्यूनतम आयु कितनी है सभी जानते होंगे, अठारह साल है। Option number C right answer है। चलिए सवाल नंबर चौबीस को देखें। सवाल नंबर चौबीस है, राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य रिटायर होते हैं, महत्वपूर्ण सवाल है, कितने वर्षों के बाद? गेस करें। तो सवाल नंबर जो चौबीस है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रत्येक दो वर्ष के बाद। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर है। राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य रिटायर होते हैं कितने? तो प्रत्येक दो वर्षों के बाद में एक रिटायर होते हैं। सवाल नंबर पच्चीस को देखिए, हमारे संविधान के किस भाग में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत है? तो नीति निर्देशक सिद्धांत कितने भाग में है? तो चौथा भाग में है। सवाल नंबर पच्चीस का right answer option number B हो जाएगा, चौथे भाग में है। चलिए सवाल नंबर छब्बीस को देखें, हमारे संविधान का कौन सा अनुच्छेद मनुष्यों का अवैध व्यापार और बलात् श्रम का निषेध करता है? तो सवाल नंबर जो आपका छब्बीस है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद तेईस। हमारे संविधान का कौन सा अनुच्छेद मनुष्यों का अवैध व्यापार और बलात् श्रम का निषेध करता है? तो अनुच्छेद तेईस हो जाएगा राइट आंसर। सवाल नंबर सत्ताईस को देखें, दो हज़ार चौदह में देखिए पूछा हुआ प्रश्न है, लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर हैं। तो लोकसभा का प्रथम महिला स्पीकर कौन थे? आपका मीरा कुमार थे फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर अट्ठाईस को देखें, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय एकता परिषद के अध्यक्ष होते हैं? बहुत ही वीवीआई सवाल है, गेस करें इसका राइट आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय एकता परिषद के अध्यक्ष होते हैं? तो आपका जो प्रधानमंत्री होते हैं जो फ्रेंड्स आपका राष्ट्रीय एकता परिषद के अध्यक्ष होते हैं। Option number D right answer हो जाएगा। सवाल नंबर उनतीस को देखें कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद पंचायती राज संस्था की स्थापना से संबंधित है? तो पंचायती राज संस्था से संबंधित अनुच्छेद आपका चालीस है फ्रेंड्स, यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर तीस को देखें कि भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्दों को प्रस्तावना में जोड़ा गया था? इसके पहले आपको जो नहीं था प्रस्तावना में फ्रेंड्स, तो कौन सा संविधान संशोधन में ये सब जोड़ा गया था? सवाल नंबर जो तीस है इसका right answer option number C हो जाएगा। बयालीसवें संविधान संशोधन में ये सब जोड़ा गया था फ्रेंड्स आपका समाजवादी, धर्मनिरपेक्षता और अखंडता शब्द। सवाल नंबर थर्टी वन को देखें, भारत की संविधान सभा ने कब से कार्य प्रारंभ किया था? ठीक है, यानी प्रथम बैठक के बारे में पूछा जा रहा है। ये एक क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होता है फ्रेंड्स। ऑप्शन ए में नौ दिसंबर छियालीस उन्नीस सौ छियालीस, बी में एक जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस, सी में है उन्हें छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस। इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस। भारत की संविधान सभा ने कब से कार्य प्रारंभ किया था? या तो भारत की संविधान सभा का प्रथम बैठक की स्थिति को हुआ था, तो यही नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस आंसर हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलिए सवाल नंबर बत्तीस को देखें, सवाल नंबर बत्तीस है कि भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी है, तो प्रथम भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो आपका जो महान्यायवादी होता है फ्रेंड्स, यानी कि जिसे अंग्रेजी में क्या कहते हैं, अटॉर्नी जनरल कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर तैंतीस को देखें कि सोलहवीं लोकसभा के गठन के बाद पश्चिम बंगाल के राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? पुराना क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो जब सोलहवीं राज्यसभा के गठन सॉरी सोलहवीं लोकसभा के गठन के बाद पश्चिम बंगाल के राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो केसरी नाथ त्रिपाठी को नियुक्त किया गया था फ्रेंड्स, ठीक है। उसके अनुसार से ये answer right answer option number C है। चलिए सवाल नंबर चौंतीस को देखें कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद ग्राम पंचायतों को व्यवस्थित करने के लिए राज्य को कहता है? फिर आपका वही प्रश्न आ गया फ्रेंड्स, ग्राम पंचायत से संबंधित किस अनुच्छेद हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, अनुच्छेद चालीस हो जाएगा। इसका राइट आंसर भारत संविधान का कौन सा अनुच्छेद ग्राम पंचायतों को व्यवस्थित करने के लिए राज्य को कहता है? तो अनुच्छेद चालीस कहता है। सवाल नंबर पैंतीस को देखिए, भारतीय संविधान के अनुसार राष्ट्रपति द्वारा कितने अधिकतम संख्या एंग्लो भारतीय समुदाय के सदस्य लोकसभा के लिए नियमित किए जा सकते हैं? तो सभी जानते होंगे फ्रेंड्स, मेरे ख्याल से दो। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, दो का करता है फ्रेंड्स। पैंतीस का हो गया आपका ऑप्शन डी राइट आंसर। सवाल नंबर छत्तीस को देखें, किसने वर्ष 2013 में भारत की बीसवीं विधि आयोग के रूप में कार्यभार संभाला था? 2013 में पूछा किसने संभाला था फ्रेंड्स? तो जो सवाल नंबर छत्तीस है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा फ्रेंड्स, जस्टिस अजीत प्रकाश शाह। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए सवाल नंबर सैंतीस को देखें, एक राज्य के एडवोकेट जनरल किनके द्वारा नियुक्त किया जाता है? किनके द्वारा नियुक्त किया जाता है? ये महत्वपूर्ण सवाल है फ्रेंड्स। एक राज्य के एडवोकेट जनरल किनके द्वारा नियुक्त किया जाता है? ऑप्शन ए मुख्यमंत्री, बी में उच्च उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, सी में है गवर्नर और डी में विधानसभा के अध्यक्ष। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका गवर्नर अर्थात राज्यपाल के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर अड़तीस को देखिए, बंदी प्रत्यक्षीकरण परमादेश उत्प्रेक्षण लेख कहलाती है। देखिए ये सवाल बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है, क्या कहलाती है? तो ये रीट कहलाती है फ्रेंड्स, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा रीट अर्थात याचिकाएं। और ये रीट कितने प्रकार के होते हैं फ्रेंड्स? तो ये रीट जो होते हैं पांच प्रकार के होते हैं फ्रेंड्स, ये भी याद रखिएगा। बंदी प्रत्यक्षीकरण हो गया प्रथम, दूसरा परमादेश हो गया, तीसरा आपका निषेध हो गया और चौथा हो गया आपका उत्प्रेषण हो गया और पांचवा है जो अधिकार परीक्षा। ये पांच प्रकार के याचिकाएं अर्थात रीट होते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, तो याद रखिएगा।
सॉरी, तो यहाँ सवाल क्या था फ्रेंड, बंदी प्रत्यक्षरण, सॉरी बंदी प्रत्यक्षीकरण परमादेश उत्प्रेषण लेख कहलाती है, क्या कहलाती है? तो रीट कहलाती है। चलिए सवाल नंबर उनचालीस को देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत के प्रधानमंत्री का आधिकारिक निवास है? तो प्रधानमंत्री के आधिकारिक निवास के बारे में पूछा जा रहा है फ्रेंड्स। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सेवन रेस क्रॉस रोड है जो आपका प्रधानमंत्री का आधिकारिक निवास है। चलिए सवाल नंबर चालीस को देखते हैं। सवाल नंबर चालीस आपका है फ्रेंड्स कि भारतीय संसद से संलग्न है, तो भारतीय संसद से संलग्न है कौन फ्रेंड्स? लोकसभा, राज्यसभा एवं राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, लोकसभा और राज्यसभा, राज्य सदन, या तो केवल लोकसभा। तो जैसा कि आप लोग को पता होगा फ्रेंड्स कि भारतीय संसद का निर्माण राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा तीनों मिलकर होता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर फोर्टी वन को देखें, सिक्योरिटी काउंसिल में कितने गैर अस्थायी सदस्य हैं? सिक्योरिटी काउंसिल में कितने गैर अस्थायी सदस्य हैं? तो सवाल नंबर इकतालीस का क्या हो जाएगा फ्रेंड्स आपका? ऑप्शन नंबर ए दस होते हैं फ्रेंड्स। और अस्थायी सदस्य कितने होते हैं? तो पाँच होते हैं। तो सिक्योरिटी काउंसिल में कितने गैर अस्थायी सदस्य हैं? तो दस हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलिए सवाल नंबर बयालीस को देखें कि इनमें से कौन कभी भी लोकसभा में विरोधी दल का नेता नहीं रहा है? तो इनमें से कौन कभी भी लोकसभा में विरोधी दल का नेता नहीं रहा है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा, गेस करें। सवाल नंबर तैंतालीस का हो जाएगा आपका मनमोहन सिंह, जो कभी नहीं रहे फ्रेंड्स। सोनिया गांधी, एल के आडवाणी और सुषमा स्वराज विरोधी दल के नेता रहे हैं, लेकिन मनमोहन सिंह कभी नहीं रहे। सवाल नंबर तैंतालीस को देखें कि निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार भारतीय संविधान के तिरानवे संशोधन के अनुसार शामिल किया गया था? तो तिरानवे तिरानवे में तिरानवे संविधान संशोधन के अनुसार कौन सा मौलिक अधिकार शामिल किया गया था? तो सवाल नंबर तैंतालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, छः से चौदह वर्ष की उम्र समूह वाले बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अत्यावश्यक शिक्षा का अधिकार, यही आपका शामिल किया गया था फ्रेंड्स। चलिए सवाल नंबर आपका चौवालीस को देखें, किस प्रधानमंत्री की जन्मवार्षिकी को सद्भावना दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो सद्भावना दिवस के रूप में मनाया जाता है फ्रेंड्स किस प्रधानमंत्री की जन्म वार्षिकी को? तो सवाल नंबर जो चौवालीस है इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Rajiv Gandhi हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। सवाल नंबर पैंतालीस को देखें कि संसद के पहले घंटे की बैठक आमतौर पर प्रश्नों को पूछने के लिए रहती है, इसे क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? आपको प्रश्नकाल कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर छियालीस को देखें सवाल नंबर छियालीस आपका है फ्रेंड्स कि कानून का नियम का अर्थ है, तो कानून का नियम का अर्थ क्या है? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, कानून की दृष्टि से सभी व्यक्ति क्या है, समान है। यही कानून का नियम का अर्थ है कि कानून की दृष्टि से सभी व्यक्ति समान है। सवाल नंबर फोर्टी सेवन को देखें, किसी विषय वस्तु में समान संख्या में मत पड़ने पर अध्यक्ष के प्रवक्ता यानी स्पीकर द्वारा दिए गए मत को क्या कहा जाता है? देखिए महत्वपूर्ण सवाल है कि किसी विषय वस्तु में समान संख्या में मत पड़ने पर अध्यक्ष के प्रवक्ता यानी स्पीकर के द्वारा दिए गए मत को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? उसको कास्टिंग वोट कहा जाता है। याद रखिएगा, महत्वपूर्ण सवाल है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्या कहा जाता है? कास्टिंग वोट। सवाल नंबर अड़तालीस को देखें कि संविधान की किस सूची में मान्यता प्राप्त भारतीय भाषाओं की सूची है? तो भाषा से संबंधित आठ आपकी आठवीं अनुसूची है फ्रेंड्स, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो भारतीय संविधान के अष्टम अनुसूची में आप कितने भाषाएं हैं? तो टोटल बाईस भाषाएं हैं। सवाल नंबर उनचास को देखें, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद हिंदी को भारत की आधिकारिक भाषा घोषित करती है? ये भी बहुत महत्वपूर्ण सवाल है फ्रेंड्स। तो आपका देखिए संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस तैंतालीस के एक के अनुसार भारत की राजभाषा जो हिंदी है फ्रेंड्स, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद आपका तीन सौ तैंतालीस के कितना एक के अनुसार भारत की राजभाषा क्या है जो हिंदी है। सवाल नंबर पचास को देखते हैं फ्रेंड्स। सवाल नंबर पचास है कि लोकपाल और लोकायुक्त अधिनियम 2013 के अनुसार अध्यक्ष के अलावा लोकपाल में कितने सदस्य होंगे? ठीक है, तो अधिनियम तेरह के अनुसार से देखिए कुछ कुछ इसमें पुराना प्रश्न था फ्रेंड्स, उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, लेकिन बाकी जो प्रश्न जो हमेशा पूछा जाता है उसे आप जरूर देख ले, याद कर लीजिएगा। तो सवाल नंबर पचास का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए ये भारतीय राज्य व्यवस्था से रेलवे द्वारा पूछा हुआ प्रश्न था फ्रेंड्स, तो इस सब का रिवीजन करते चलें क्योंकि ये सब प्रश्न बार बार रिपीट होता है, कुछ प्रश्न जो बार बार रिपीट होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इतिहास का मैं करवा रहा हूँ फ्रेंड्स, ये भारतीय राज्य व्यवस्था का प्रथम वीडियो था, इसमें पचास प्रश्न देखेंगे फ्रेंड्स। इसमें से भी रेलवे द्वारा जो पूछा गया है दो सौ या तीन सौ प्रश्न, उसका मैं प्रैक्टिस करवा दूंगा। उसी तरह से भूगोल का और सामान्य विज्ञान का, अर्थव्यवस्था का, सभी का जो जो है फ्रेंड्स, सभी का मैं आप लोग को प्रैक्टिस प्रोवाइड करवा दूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।